हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल fashion study में आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। तो चलिए, हमारा जैसे कि आप लोग देख ही रहे हैं, कई दिनों से जो हमारा टॉपिक चल रहा है वो कैंचियों के बारे में चल रहा। मैं यही सोचती हूँ कि आप लोगों को एक सीक्वेंस से डिटेल में हर एक चीज़ पढ़ाते हुए चले। बस आप लोग भी अपनी ज़िम्मेदारी पूरी तरीके से निभाइए कि कंटिन्यू वीडियो के साथ में बने रहिए। अगर मैं वीडियो के साथ में बनी हूँ तो आप लोग भी बने रहिए। एग्जाम तक आप लोगों की एकदम अच्छी तरीके से तैयारी हो जाएगी, चाहे वो फैशन के स्टूडेंट हो, ड्रेस मेकिंग के हों या स्विमिंग टेक्नोलॉजी के हो, ये टॉपिक सभी के लिए इंपॉर्टेंट हो। आईटीआई के स्टूडेंट हो, सीटीएस के स्टूडेंट हो, सीआईटीएस के स्टूडेंट हो, हर किसी के लिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। तो छोटी कैंची देखते हैं आज हम लोग ट्रिमिंग सीजर के बारे में देखते हैं। वस्त्र को सिलते समय धागे आदि काटने के लिए, देखिए जब हम कपड़ों को सिलते हैं तो धागे वगैरह काटने के लिए ज़रूरी नहीं कि हम बड़े-बड़े जो है कैंचियों को इस्तेमाल करें, हमको छोटी कैंची की ज़रूरत पड़ती है। तो इन सभी को काटने के लिए लेस है, फीता है आदि को काटने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? छोटी कैंची का प्रयोग किया जाता है, जो कि आप करते भी हैं। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ट्रिमिंग सीजर का प्रयोग आप लोग करते हैं छोटी कैंची का, क्योंकि मैं बार-बार कह रही हूँ कि हर काम के लिए हमको बड़ी कैंची उठाने की ज़रूरत नहीं है। ये तीन इंची से छः इंची तक होती है। ध्यान दीजिएगा, ये तीन इंची से छः इंची तक की होती है, अर्थात 7.5 सेंटीमीटर से लेके 15 सेंटीमीटर की होती है। मतलब कहने का इनका मतलब है तीन इंची से लेके छः इंची तक की होती है, मतलब 7.5 सेंटीमीटर से लेके 15 सेंटीमीटर तक की ये होती है। ध्यान दीजिएगा, इसका किसकी बात की गई है? छोटी कैंची की बात की गई है। ये बाकी और कैंचियों की साइज़ वगैरह आप लोग पिछली वीडियोस में देख लीजिएगा। नोट्स बना रहे हैं, मैं फिर कह रही हूँ, नोट्स बना रहे हैं तो नोट्स बनाइएगा अच्छी तरीके से और इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, ताकि आज जब नोट्स का रिवीजन करें तो इस पर आपका ध्यान सबसे पहले जाए। और ऑनलाइन क्लासों का जैसे कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ, जिसको ज्वाइन करना है वो दिए गए संपर्क नंबर पर संपर्क करके ज्वाइन कर सकता है, संतानवे इक्कीस बहत्तर पंद्रह पिचहत्तर। ठीक है, इस नंबर पे ऑनलाइन क्लासों को ज्वाइन करके पूरा का पूरा मैथ है, रीजनिंग है और थ्योरी है, एमसीक्यू वगैरह है, प्रीवियस ईयर के पेपर्स हैं और भी बहुत सारे स्टडी मटेरियल हैं जो मेरे द्वारा करवाया जा रहा है तैयारी अच्छी तरीके से। आप लोग वहाँ पे दो से तीन घंटे आराम से पढ़ के पूरी की पूरी तैयारी अच्छी तरीके से करके अपना मनचाहा कॉलेज पा सकते हैं। ठीक है, देखिए बाद में लेट करने से कोई फ़ायदा नहीं है, अभी तो क्लासों में बहुत सारी चीज़ें डिटेल में चल रही हैं, तो डिटेल पढ़ेंगे तभी आप लोगों को एमसीक्यू चीज़ें भी समझ में आएंगी, नहीं तो नहीं समझ में आएंगी। बस इसी तरीके से वीडियोस के साथ में बने रहिए, आपके एग्जाम तक में बहुत अच्छी तरीके से हेल्प हो जाएगी। चलिए जल्दी ही मैं आप लोगों के लिए लेके आती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो। Thank you.